हेलो छात्रों, upciss computer word में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में आप visiting card बनाना सीखेंगे। देखिएगा सामने ये visiting card बना हुआ है, ऐसा ही visiting card हम आपको बनाना बता रहे हैं, वो भी ms word पे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको न्यू पेज लेना होगा। फाइल में जाइएगा और न्यू पेज लेके ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन कर लो। ये पेज जो है, इस पेज को सेट करना है आपको, तो हम पेज लेआउट में जाएंगे, साइज में जाएंगे और यहाँ पर मोर पेपर साइज में जाके इसका साइज जो है, विड्थ जो इसकी है 3.1 और हाइट जो है 2 कर लेंगे और मार्जिन में इसका चारों तरफ 0 0 रखेंगे और ओके कर देंगे। जब इग्नोर कहे तो इग्नोर कर देना। आगे देखिएगा, फिर इसके बाद आप इंसर्ट में जाएंगे और शेप में जाएंगे, यहाँ पर रेक्टेंगल एक ले लेंगे। रेक्टेंगल को ऐसे नॉर्मली खींचेंगे और यहाँ से इसको एक साइड से सेट कर लेंगे और अपनी आवश्यकता अनुसार इसको नीचे इसको हम बिल्कुल कंप्लीट सेट कर देते हैं। देखिएगा इधर हल्का छूट गया है तो इसको हम सेट कर लेते हैं। ये आपका रेक्टेंगल सेट हो चुका है। अब इस रेक्टेंगल को हम डिजाइनिंग देते हैं तो, तो इसी शेप पे राइट क्लिक करेंगे और एडिट पॉइंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर काले रंग के पॉइंट चारों तरफ बन गए हैं। इस पॉइंट पर क्लिक करके हम इसको थोड़ा ऊपर उठाएंगे और इधर पॉइंट पे क्लिक करके इसको नीचे सेट करेंगे। ये आपकी डिजाइनिंग बन गई है। अब हम इसमें कलर फिल करेंगे तो उसके लिए इसी पिक्चर पे राइट क्लिक करना और फॉर्मेट ऑटो शेप पर क्लिक कर देना। यहाँ पे फिल में जाना और ग्रेडियंट कलर जो लगा है इस पे क्लिक करना और यहाँ से आप रेड कलर ले लीजिएगा। यहाँ पर रेड कलर भर के यहाँ पे आप 180 अंश लगा लेंगे। ये आपकी एक शेप में कलर फिल हो चुका है। इसके बाद फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से शेप में आके नो लाइन कर लेंगे तो इसकी जो लाइन है चारों तरफ की वो हट जाएगी। अब इसी के बाद इसकी डुप्लीकेट हम एक निकालेंगे पिक्चर, इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पर आके यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इधर को ये रहेगा, इससे करेंगे तो वर्टिकल हो जाएगा। मतलब ये जो ज़्यादा हाईलाइट कलर इधर था ये इधर हो चुका है और इसको हम नीचे की तरफ बढ़ाते हैं एरो से। अब ये पिक्चर इसके ऊपर आ रही है तो इसको नीचे पहुंचाना है तो उसके लिए सेंड बैक यहाँ से लगाएंगे और ये नीचे इसकी पिक्चर पहुंच जाएगी। इसको हम नीचे इतना कर लेंगे, एक पट्टी छोटी सी केवल रखेंगे। इसी पिक्चर की डुप्लीकेट कंट्रोल के साथ डुप्लीकेट किया जाता है। यहाँ पर आके इधर को ये कलर वर्टिकल कर लेंगे और फिर इसको हम नीचे की तरफ लाएंगे। फिर इसको हम सेंड बैक करेंगे दो बार और यहाँ से इसको भी सेट कर देंगे। देखिएगा दोस्तों, ये आपकी डिजाइनिंग जो है तैयार हो चुकी है। अब आगे देखिएगा, अब हम यहाँ पर लोगो लगाते हैं अपना, तो इंसर्ट में जाएंगे और पिक्चर में क्लिक करेंगे। यहाँ पर लोगो यूपीसीआई का मिलेगा आपको, ये लोगो आप इंसर्ट कर लीजिएगा। और जब इंसर्ट हो जाए लोगो तो यहाँ पर एक बॉक्स बन के आता है, इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट लगा लीजिएगा। यहाँ से लोगो को छोटा कर लीजिएगा आवश्यकता अनुसार जितना ज़रूरत हो, और इसको जहाँ एक साइड में सेट कर दो। ये आपका लोगो सेट हो चुका है। फिर इसके बाद हमको नेम लिखना है तो इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ से शेप से कोई भी शेप आकृति ले लेंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इसको आप यहाँ पर अपने आवश्यकता अनुसार सेट कर लेंगे और इसमें नाम लिख देंगे। राइट क्लिक करके ऐड टेक्स्ट, होम में जाके यहाँ से इसका फॉन्ट जो है एरियल ले लेंगे और साइज इसका जो है हम एट या सेवन इतना ले लेंगे। फिर इसमें हम लिख देंगे नेम। नेम लिखने के बाद इसी सिंबल पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट में जाएंगे और यहाँ से नो कलर यहाँ पर कर देंगे और इसका भी लाइनिंग का कलर भी हम नो आउटलाइन कर देंगे। इसमें जो लिखा है इसको सेलेक्ट करके इसका कलर हम होम में जाके ब्लैक कलर कर देंगे। ये आपका नेम लिख चुका है। इसको सेलेक्ट कीजिएगा, बोल्ड कर लो और इसको जहाँ चाहो वहाँ अपना सेट कर दिया हमने। इसी के हम एक डुप्लीकेट कंट्रोल के साथ किए ले रहे हैं और यही फॉन्ट यहाँ पर हम रखे दे रहे हैं। इसका फॉन्ट हम कुछ यहाँ छोटा कर लेंगे और यहाँ पर लिखेंगे मोबाइल नंबर। इसको खींच लेंगे, सेलेक्ट करेंगे इसको और लेफ़्ट में इसको सेट करके यहाँ से हम स्पेसिंग जो है इसकी वो कम करेंगे, 1.5 कर लो और यहाँ से इसको हम अपने आवश्यकता अनुसार जहाँ सेट करना चाहो उसको सेट कर दो। फिर इसी की हम फिर डुप्लीकेट के लिए ले रहे हैं कंट्रोल के साथ और इधर भी हमें लिखना है। सेलेक्ट करके इसको सेंटर में जाएंगे और यहाँ से हम इसका ये कोर्स जो जो है आप यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा और इसको सेलेक्ट करके इसका कलर जो है आप वाइट लगाए वाइट लगा दीजिएगा। ये आपका visiting card तैयार हो रहा है। आगे देखिएगा, इंसर्ट में जाना और शेप में जाके एक आकृति ले लेंगे रेक्टेंगल की और यहाँ से इसके ऊपर बिल्कुल हम सटीक इसको खींच देंगे। फिर इसके बाद इसमें हम कलर, जो कलर लगाना चाहें यहाँ से हम कलर हल्का भला लगा है तो हल्का कलर हम इसमें ले ले रहे हैं और इसको सेंड बैक कर देंगे। सबसे नीचे इसको बैक करते जाएंगे तो ये नीचे बिल्कुल पिक्चर पहुंच चुकी है। ये आपका visiting card रेडी हो चुका है। एक लाइन यहाँ पर हम डालना चाहते हैं तो लाइन यहाँ से खींच दो। लाइनिंग को मोटा पतला करना चाहो और यहाँ से इसका कलर जो भी रखना चाहो वो रख लो। इसको सेट कर दो। ये आपका visiting card रेडी हो चुका है। Thank you for watching.